आज हम हमारे दैनिक जीवन में उपयोग होने वाले एक और महत्वपूर्ण कंपाउंड के विषय में जानेंगे, जिसका नाम है कपड़े धोने का सोडा, या जिसे हम धावन सोडा भी कहते हैं, या वॉशिंग सोडा कहते हैं। वॉशिंग सोडा इसका सूत्र होता है Na2CO3 10H2O, या जिसे हम कहेंगे सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। इस सूत्र में आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर 10 अणु जल के हैं, तो कहीं ये पदार्थ का जलीय विलयन तो नहीं है? बिल्कुल नहीं, यह एक क्रिस्टलीय पदार्थ होता है और इसमें जो जल के अणु दिखाई दे रहे हैं उन्हें हम क्रिस्टलीय जल कहते हैं। ये अणु मुक्त अवस्था में नहीं होते, बल्कि ये कंपाउंड के अंदर समाहित रहते हैं। तो इस तरह से ये जो कंपाउंड है वह है कपड़ा धोने का सोडा, जिसका हमारे दैनिक जीवन में बहुत अधिक महत्व है। कपड़ा धोने का सोडा इसे बनाने के लिए हम अमोनिया साल्वे विधि का उपयोग करते हैं और ये एक औद्योगिक विधि है। और हम कह दें कि जो दैनिक जीवन में जितना भी या औद्योगिक रूप से जितने भी सोडियम कार्बोनेट का निर्माण होता है उसे हम इसी विधि के द्वारा तैयार करते हैं। यानी कि 70 से 80 प्रतिशत सोडियम कार्बोनेट का निर्माण साल्वे अमोनिया विधि के द्वारा किया जाता है और बाकी के जो बीस पच्चीस प्रतिशत है उसका उत्खनन हम खनन के द्वारा कई जगह पर इनकी खदानें होती हैं वहाँ से इसे प्राप्त करते हैं। तो आइए जानते हैं संक्षिप्त रूप में कि साल्वे अमोनिया विधि के द्वारा हम सोडियम कार्बोनेट का निर्माण कैसे करते हैं। तो सोडियम कार्बोनेट का निर्माण के लिए जो कच्चा पदार्थ होता है उसमें मुख्य रूप से होता है सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन, जिसे हम ब्राइन सॉल्यूशन कहते हैं। इसके अलावा अमोनिया गैस उपयोग में लाई जाती है और साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग किया जाता है। इसे बनाने के लिए जो संयंत्र उपयोग में लाया जाता है उसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, क्योंकि यह संयंत्र जो है वह औद्योगिक तौर पर सोडियम कार्बोनेट के निर्माण के लिए उपयोग में लाया जाता है। तो यहाँ पर जो मुख्य रूप से जो पदार्थ हैं और जिनकी रासायनिक क्रिया होती है उसमें मुख्य रूप से हो, आपके होंगे सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन, यानी कि यहाँ पर हमें सोडियम क्लोराइड मिल गया और जल H2O मिल गया। इसके साथ हम लेते हैं अमोनिया यानी कि NH3 और इसके बाद हम लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, और ये कार्बन डाइऑक्साइड हम प्राप्त करते हैं चूना पत्थर यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट के विघटन के द्वारा। यहाँ पर इस संयंत्र में ये जो चूना जो एक संयंत्र होता है जिसमें कि चूना भट्टी जिसे हम कहते हैं, उसमें कैल्शियम कार्बोनेट को उच्च ताप पर गर्म किया जाता है, जिससे हमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्राप्त होती है। तो इस तरह से सोडियम क्लोराइड, जल H2O, अमोनिया NH3 और कार्बन डाइऑक्साइड CO2, इन सब की क्रिया के द्वारा हमें प्राप्त होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। यहाँ रिएक्शन किस प्रकार से होती है इसे आप देख सकते हैं। सबसे पहले अमोनिया NH3, जल H2O और कार्बन डाइऑक्साइड गैस, ये आपस में क्रिया करते हैं और प्राप्त होते हैं, हमें प्राप्त होगा ये अमोनियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बनाते हैं। ये अमोनियम हाइड्रोजन कार्बोनेट अब सोडियम क्लोराइड यानी कि NaCl के साथ आगे क्रिया करता है और हमें प्राप्त होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और साथ ही साथ यहाँ पर अमोनियम क्लोराइड बनती है। यहाँ पर हम बता दें कि इस तरह से जो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड आई है वह चूना पत्थर के विघटन से आई है और जब चूना पत्थर विघटित होता है कैल्शियम कार्बोनेट, तो हम जानते हैं कि यह कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि बिना बुझा चूना बनाता है और साथ ही कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल रही है उसका उपयोग हम प्राथमिक अभिक्रिया में कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर यह जो कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि बिना बुझा चूना बचा है वह भी आगे उसकी क्रिया जल से कराई जाती है और जब यह जल से क्रिया इसकी होती है तो हम जानते हैं कि यह कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि बुझा हुआ चूना बनाता है। और इस तरह से ये जो बुझा हुआ चूना है, यह आपने देखा कि जो पहली अभिक्रिया में अमोनियम क्लोराइड बन रही है उसके साथ इसकी क्रिया होती है और हमें प्राप्त होती है कैल्शियम क्लोराइड, साथ ही साथ जल बनता है और अमोनिया गैस बाहर निकलती है। हम आपको बता दें कि यहाँ पर जो अमोनिया गैस निकली है इसका भी पुनः उपयोग हम प्राथमिक अभिक्रिया में कर लेते हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो अभि, जो हम अभिकारक उपयोग में लाते हैं या कच्चा पदार्थ उपयोग में लाते हैं उसका पुनः उपयोग यहाँ पर हो जाता है और इसीलिए इस प्रक्रम को औद्योगिक तौर पर अपनाया गया है। तो इस तरह से हमें इस सॉल्वे अमोनिया प्रोसेस के द्वारा हमें प्रथम प्रोडक्ट के रूप में हमें मिलता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। अब इस सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो कि जल में कम विलेय होता है और इसलिए क्रिस्टली रूप में, ठोस रूप में हम इसे पृथक कर लेते हैं। अब हमें प्राप्त करना है सोडियम कार्बोनेट और इसे प्राप्त करने के लिए सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को उच्च ताप पर गर्म किया जाता है, हीट किया जाता है। जैसे ही इसे हम हीट करते हैं यह एनहाइड्रस सोडियम कार्बोनेट Na2CO3 में कन्वर्ट हो जाता है और साथ ही साथ यहाँ पर जल बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकलती है। इस तरह से जो सोडियम कार्बोनेट एनहाइड्रस हमें प्राप्त हुआ है इसको पुनः जल में विलय किया जाता है। अब हमें इससे बनाना है धावन सोडा, वॉशिंग सोडा, जिसमें कि जल के 10 अणु होते हैं। तो इसलिए जो एनहाइड्रस सोडियम कार्बोनेट है इसे हम जल में विलेय करते हैं और इसे स्वयं क्रिस्टलीकृत होने दिया जाता है। जब सोडियम कार्बोनेट का एक अणु क्रिस्टलीकृत होता है उस समय 10 जल के अणु इससे जुड़ जाते हैं और इस तरह से हमें सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट के अणु प्राप्त होते हैं, जिसे हम वॉशिंग सोडा कहते हैं। इस तरह से यह जो सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट पड़ा बना, इस, इसी का उपयोग हम धावन सोडा के रूप में करते हैं। आइए अब जानते हैं इसके उपयोग के बारे में। आप सभी जानते हैं कि घरों में साफ सफाई के लिए इनका उपयोग तो होता ही है। इसके अलावा बहुत सारे औद्योगिक प्रक्रियाएं या औद्योगिक प्रोसेसेस में या बहुत से पदार्थों के निर्माण में, जैसे कि कांच के निर्माण में, साबुन के निर्माण में या फिर वस्त्र उद्योगों में ये धावन सोडे का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए भी धावन सोडा का उपयोग किया जाता है। एक चीज और है यहाँ पर हम बताना चाहेंगे, वो ये कि सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट जो कि एक क्रिस्टलीय पदार्थ होता है, लेकिन आपने देखा होगा कि कभी इसे वायु में लंबे समय तक खुला छोड़ देते हैं तो यह एक सफेद चूर्ण में परिवर्तित हो जाता है। और वास्तव में होता यह है कि जब इसे वायु में खुला छोड़ा जाता है तो सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट जिसमें कि 10 जल के अणु होते हैं, इसमें से 9 जल के अणु बाहर निकल जाते हैं और इसीलिए अब इसमें सिर्फ एक जल का अणु बचता है और अब इसे हम कहेंगे सोडियम कार्बोनेट मोनोहाइड्रेट। तो यानी कि ये जो 10 क्रिस्टलाइन वाटर, 10 क्रिस्टलीय जल से युक्त सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट होता है, जो कि एक क्रिस्टलीय संरचना होती है, जब इसमें से 9 जल के अणु निकल जाते हैं तो यह सफेद चूर्ण में परिवर्तित हो जाता है। और यहाँ पर जब इस क्रिया में 9 जल के अणु बाहर निकल जाते हैं और यह सोडियम कार्बोनेट मोनोहाइड्रेट में परिवर्तित हो जाता है और इस क्रिया को हम उत्फुलन या फिर ई फ्लोरेसेंस कहते हैं। यहाँ पर आप कितनी सुंदर मूर्तियां देख रहे हैं। इसी तरह से आपने देखा होगा कि जब गणेश उत्सव होते हैं या दुर्गा उत्सव होते हैं, वहाँ पर भी मूर्तियां बनाई जाती हैं। बहुत जगह पर प्लास्टर ऑफ पेरिस की मूर्तियों का उपयोग किया जाता है, जो कि नहीं करना चाहिए।
प्लास्टर ऑफ पेरिस एक महत्वपूर्ण कंपाउंड है, जिसका उपयोग हम इस तरह से सुंदर मूर्तियां बनाने के लिए करते हैं। एक आपने देखा होगा कि जो स्कूलों में कई चीज़ों के मॉडल होते हैं वो भी प्लास्टर ऑफ पेरिस के बनाए जाते हैं, क्योंकि ये काफ़ी हल्के होते हैं और काफ़ी मजबूत होती है। जो इससे सामान बनाए जाते हैं, मॉडल बनाए जाते हैं, वो काफ़ी मजबूत होते हैं और हल्के होने की वजह से इन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना भी सरल होता है। इसके अलावा आपने देखा होगा जब किसी की किसी वजह से हड्डी टूट जाती है, उस समय उस हड्डी को सही स्थिति में रखने के लिए डॉक्टर के द्वारा प्लास्टर चढ़ाया जाता है। वो प्लास्टर भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का ही होता है। इसके अलावा आपने देखा होगा स्कूलों में जो चौक यूज़ कर होते हैं, उन चौक में भी प्लास्टर ऑफ पेरिस मिलाया जाता है। इसके अलावा आपने देखा कि घरों में जो दीवार को चिकना बनाने के लिए और जो लीक प्रूफ बनाने के लिए वहाँ पर हम पुट्टी का इस्तेमाल करते हैं, वह भी प्लास्टर ऑफ पेरिस ही होती है। तो इस तरह से आप देखते हैं कि जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है उसका भी हमारे दैनिक जीवन में काफ़ी महत्व है। आइए जानते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस रासायनिक रूप से क्या है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का यदि हम रासायनिक नाम कहें तो यह है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, जिसका सूत्र होता है C A S O four half H two O, या इसे हम C A S O four whole twice H two O के रूप में भी लिख सकते हैं। यानी कि यहाँ पर भी कैल्शियम सल्फेट जो कंपाउंड है उसके साथ हाफ अणु, आधा अणु जल का उपस्थित होता है क्रिस्टलाइन वाटर के रूप में, जिसे हम कहते हैं plaster of Paris. Plaster of Paris बनाया कैसे जाता है? इसे बनाने के लिए हम जिप्सम का उपयोग करते हैं, जो कि हमें खदानों से प्राप्त होता है और ये काफी महत्वपूर्ण कंपाउंड है। जिप्सम, इसका सूत्र होता है C A S O four two H two O, यानी कि यह कैल्शियम सल्फेट डाइहाइड्रेट होता है। जब कैल्शियम सल्फेट बाईहाइड्रेट को 100 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर गर्म किया जाता है तो इसमें से डेढ़ जल के अणु बाहर निकल जाते हैं और सिर्फ कैल्शियम सल्फेट के साथ आधा जल का अणु बचता है और यह जो सूत्र हमें प्राप्त होता है वह होता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, या जिसे हम प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। आपने देखा होगा कि जब हम इसका उपयोग करते हैं, कई बार आप भी इसकी मूर्तियां आपने नहीं बनाई होंगी, उस समय हम देखते हैं कि जैसे ही जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है, जो कि सफ़ेद रंग का चूर्ण होता है, इसमें पानी की मात्रा मिलाई जाती है, वैसे ही यह एक कठोर पदार्थ में परिवर्तित होता है।
वास्तव में होता यही है कि जो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है, जिसमें कि हाफ अणु जल का होता है, यह अभी सफ़ेद पाउडर के रूप में है, जिसे हम प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। जब इसमें हम पानी की मात्रा मिला देते हैं तो यह कठोर हो जाता है, यानी कि यह वापस जिप्सम कैल्शियम सल्फेट बाईहाइड्रेट में परिवर्तित हो जाता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है, जो कि सफ़ेद चूर्ण पदार्थ है, इसका उपयोग हम दैनिक जीवन में बहुत सी जगह पर करते हैं। यहाँ पर उसका उपयोग तो आपने जान लिया, लेकिन यह प्लास्टर ऑफ पेरिस हमारे लिए जल प्रदूषण का कारक भी होता है। जैसे कि मैंने शुरू में बताया कि जब हम इनकी मूर्तियां बनाते हैं और इन मूर्तियों को जलीय नदियों पे या तालाबों में जब हम इनका विसर्जन करते हैं तो ये यहाँ पर पानी के साथ क्रिया कर लेता है और पानी के साथ क्रिया करके यह वापस कठोर पदार्थ कैल्शियम सल्फेट बाईहाइड्रेट यानी कि जिप्सम में परिवर्तित हो जाता है। और जब यह जिप्सम में परिवर्तित होता है तो इसमें हीट, ऊष्मा बाहर निकलती है और इससे पानी भी गर्म हो जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो जलीय में ऑक्सीजन की मात्रा होती है, जल में उपस्थित जो ऑक्सीजन की मात्रा होती है उसमें कमी आ जाती है और जिसका सीधा प्रभाव होता है हमारे जलीय जीवों पर। इसके अलावा हम देखें कि जब हम इन मूर्तियों को, के प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनी मूर्तियों को पानी में विसर्जित करते हैं तो ये घुलकर पूरे पानी को धुंधला भी कर देती हैं। हालांकि इनके धूल घुलने में भी काफ़ी समय लगता है, धीरे-धीरे घुलती हैं और जब ये घुलते हैं तो पानी को धुंधला कर देती हैं, जिससे कि सूर्य का प्रकाश पानी के अंदर तक बहुत धीमी गति से पहुंच पाता है या कम पहुंच पाता है, जिससे कि जो अंदर उपस्थित पादप वर्ग है वह अपनी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं कर पाता। जो जलीय पौधे हैं वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं कर पाते हैं। तो इस तरह से जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है हमारे जलीय संसाधनों के लिए काफ़ी प्रदूषक होता है। वास्तव में ये काफ़ी उपयोगी जरूर है, लेकिन जलीय संसाधनों के लिए काफ़ी प्रदूषक है और इसीलिए कहा जाता है कि इनकी जो प्लास्टर ऑफ पेरिस की मूर्तियां हैं उन्हें नहीं बिठाना चाहिए हमें, क्योंकि हम जब हम गणेश या दुर्गोत्सव में जब हम इन मूर्तियां बनाते हैं और इनका जल में विसर्जन करना होता है, इसीलिए कहा जाता है कि यहाँ पर हमें मिट्टी की बनी हुई मूर्तियों का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि मिट्टी की मूर्तियां जैसे ही हम पानी में डालते हैं तुरंत ये घुल जाती हैं और यदि जलीय जो तालाब है या नदी है वहाँ पर ये इकट्ठी भी हो जाती हैं तो वहाँ की उसकी उपजाऊपन को में वृद्धि कर देती हैं। तो इसलिए आप भी प्रण कीजिए कि यदि आपके आसपास कहीं पर गणेश उत्सव के समय मूर्तियाँ बिठाई जाती हैं तो आप वहाँ पर समझाएँगे और बताएँगे कि यहाँ पर हमें प्लास्टर ऑफ पेरिस की मूर्तियाँ नहीं बिठानी है, हमें वहाँ पर मिट्टी की बनी मूर्तियों का बिठाना है, वहाँ पर उनका पूजन करना है जो कि पानी के लिए अच्छी होती हैं, पानी के लिए प्रदूषक नहीं होती हैं। चलिए इसके बाद हम जानते हैं एक और महत्वपूर्ण कंपाउंड के बारे में, और यह महत्वपूर्ण कंपाउंड है ब्लीचिंग पाउडर या विरंजक चूर्ण। विरंजक चूर्ण जिससे जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है, इसका उपयोग विभिन्न कपड़ों या फिर जो कागज उद्योग होते हैं वहाँ पर कागज की लुगदी का विरंजन करने के लिए, उनकी सफाई करने के लिए इनका उपयोग किया जाता है। आपने देखा होगा कि जो आप कापियाँ उपयोग करते हैं उनके जो कागज होते हैं एकदम सफ़ेद कलर के होते हैं। वास्तव में जब लकड़ी के बांस के द्वारा की लुगदी तैयार की जाती है और ये जो लुगदी होती है काफ़ी मटमैली कलर की, धूमिल कलर की होती है। पहले पेपर बनाने के पहले इन्हें ब्लीच किया जाता है ताकि जो गंदलापन है वो दूर हो जाए और आपका जो पेपर है वो लुगदी एकदम सफ़ेद हो जाती है और आपको सफ़ेद पेपर प्राप्त होते हैं जिसका पेपर आप लिखते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि ब्लीचिंग पाउडर का काफ़ी महत्व है। इसके अलावा जो आ, कपड़े होते हैं, कपड़े उद्योग है, वहाँ पर भी कॉटन जो कि वो भी मटमैली कलर की होती है, तो उसे भी पूरा क्लीन करने के लिए, वाइट करने के लिए हम ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग करते हैं। आइए जानते हैं ब्लीचिंग पाउडर रासायनिक रूप से कैसा होता है। ब्लीचिंग पाउडर जिसका रासायनिक सूत्र होता है CaOCl2, यानी कि कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। इसे चूने का क्लोराइड भी कहा जाता है। और इसे बनाने के लिए कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, इसे बनाने के लिए आ, हम बुझे हुए चूने का उपयोग करते हैं। बुझे हुए चूना में जब क्लोरीन गैस प्रवाहित की जाती है, बुझा हुआ चूना यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जब इसमें क्लोरीन गैस प्रवाहित की जाती है तो हमें कैल्सी कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड यानी कि ब्लीचिंग पाउडर प्राप्त होता है और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जल का अणु बनता है। इस तरह से प्राप्त जो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है यह हल्का पीलापन लिया हुआ सफ़ेद चूर्ण पाउडर होता है, जिसमें कि क्लोरीन की तीक्ष्ण गंध होती है, यानी कि हम इसे क्लोरीन की तीक्ष्ण गंध के द्वारा पहचान सकते हैं। और इसकी, इसको जब यदि खुले में छोड़ दिया जाता है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड यानी कि ब्लीचिंग पाउडर को यदि हम खुले में छोड़ देते हैं तो यह वातावरण की कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया कर लेता है और यह वापस कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि चूने में परिवर्तित हो जाता है। साथ ही साथ क्लोरीन गैस बाहर निकलती है। यह जो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है, जैसे कि मैंने बताया, इसका हमारे दैनिक जीवन में या औद्योगिक रूप से भी काफ़ी महत्व है और वस्त्र उद्योगों में या कागज उद्योगों में विरंजक पदार्थ के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर हम जानेंगे कि कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड ब्लीचिंग की क्रिया कैसे करता है। तो यहाँ पर जो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है, जब हम इसको जल में घोलते हैं, जलीय विलयन जब इसका बनता है तो यह कैल्शियम क्लोराइड बनाता है, जल में विलय होकर कैल्शियम क्लोराइड बनाता है। साथ ही साथ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी बनता है और यहाँ पर बनता है हाइपोक्लोरस अम्ल यानी कि HClO, जिसे हम कहते हैं हाइपोक्लोरस अम्ल। ये जो हाइपोक्लोरस अम्ल है आगे विघटित हो जाता है और हमें प्राप्त होती है HCl hydro hydrochloric अम्ल और नेसेंट ऑक्सीजन, नवजात ऑक्सीजन। और ये जो नवजात ऑक्सीजन है यही किसी भी रंगीन पदार्थ से क्रिया करके उसे ऑक्सीकृत करके उसे रंगहीन पदार्थ में परिवर्तित कर देती है। तो इस तरह से यहाँ पर हम देखें कि जो ब्लीचिंग पाउडर है उसकी ब्लीचिंग की क्रिया इस तरह से होती है। इसका उपयोग यदि हम देखें तो जैसे कि मैंने बताया कि ब्लीचिंग पाउडर है तो ब्लीचिंग के लिए इसकी इसका उपयोग तो होता ही है। इसके अलावा इसका एक और महत्वपूर्ण उपयोग है, वह है जल को रोगाणु मुक्त बनाने में, क्योंकि हमने बताया यह विघटित होकर क्लोरीन गैस मुक्त करता है और इसकी वजह से इसका उपयोग हम जल को रोगाणु मुक्त बनाने के लिए भी करते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि ब्लीचिंग पाउडर भी हमारे दैनिक जीवन में काफी महत्वपूर्ण है। अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे पदार्थों की जिनका उपयोग हम घर या भवन निर्माण में करते हैं, जिसमें सबसे पहला नाम आता है सीमेंट का। इसके अलावा कांच, ये भी एक महत्वपूर्ण पदार्थ है। तो आइए जानते हैं सबसे पहले सीमेंट के विषय में।
यदि हम सीमेंट की बात करें तो भवन निर्माण के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण पदार्थ है वह सीमेंट ही होता है। सीमेंट का शाब्दिक अर्थ ही होता है जोड़ने वाला या चिपकाने वाला। और सबसे पहले सीमेंट का उत्पादन जोसेफ आस्पडिन के द्वारा किया गया था और इन्होंने ही इसका नाम पोर्टलैंड सीमेंट दिया था। वो इसलिए क्योंकि जिस तरह से सीमेंट को आपने देखा होगा, जब हम इसमें पानी मिलाते हैं तो यह एक कठोर पदार्थ के रूप में परिवर्तित हो जाती है। तो ये पोर्टलैंड स्थान पर जो पदार्थ मिलते थे, पत्थर मिलते थे, वह वो भी उसी तरह से कठोर होते थे। इसीलिए उन्होंने जो सीमेंट बनाया उसे पोर्टलैंड सीमेंट नाम दिया। वैसे तो हम कहें कि जो सीमेंट है ये एक कोई रासायनिक यौगिक नहीं है और एक रासायनिक यौगिक नहीं है, इसकी वजह से इसका कोई एक निश्चित रासायनिक सूत्र भी नहीं है और ना ही इसका कोई निश्चित रासायनिक संगठन है। यह हम कह सकते हैं कि यह कई प्रकार के रासायनिक पदार्थों का मिश्रण होता है, जिसमें कि मुख्य रूप से इसमें कैल्शियम के सिलिकेट या फिर कैल्शियम के इल्यूमिनेट उपस्थित होते हैं। तो मुख्य रूप से हम कहेंगे कि सीमेंट कैल्शियम के सिलिकेटों या कैल्शियम के एल्यूमिनेटों का मिश्रण होता है। यदि हम इसके संगठन की बात करें तो चूंकि सीमेंट में बहुत सारे अवयव होते हैं और इन के सम्मिश्रण से ही एक सीमेंट का संगठन तैयार होता है। तो इसमें कौन-कौन से मुख्य अवयव होते हैं, आइए इन्हें जानते हैं। इसमें मुख्य रूप से होता है कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि CaO, और इसकी मात्रा पूरे, यदि हम 100% सीमेंट के संगठन को माने तो उसमें लगभग 61 से 65% हिस्सा कैल्शियम ऑक्साइड का ही होता है। इसके बाद दूसरा जो महत्वपूर्ण कंपाउंड है वह है सिलिका यानी कि SiO2, जो कि हमें मिट्टी या क्ले से प्राप्त होता है और इसकी मात्रा होती है लगभग 20 से 25% तक। इसके बाद तीसरा महत्वपूर्ण कंपाउंड है एल्यूमिना यानी कि Al2O3, जो कि एल्यूमिनियम का ऑक्साइड होता है और इसकी मात्रा 5 से 10% तक होती है। इसी तरह से मैग्नीशिया यानी कि मैग्नीशियम का ऑक्साइड MgO, यह भी उपस्थित होता है और इसकी मात्रा होती है 2 से 3%। इसके अलावा इसमें आयरन का ऑक्साइड भी बहुत ही थोड़ी सी मात्रा में उपस्थित होता है। आयरन का ऑक्साइड यानी कि Fe2O3, और यह उपस्थित होता है लगभग 1 से 2% तक। और इन सभी पदार्थों का मिश्रण जो है वह सीमेंट कहलाता है। और जब इस महत्वपूर्ण पदार्थ को, इन सभी सम्मिश्रण को जैसे ही आपने देखा होगा कि हम इसमें पानी मिलाते हैं तो यह एक कठोर पदार्थ में परिवर्तित हो जाता है और यही गुण हमारे घर को मजबूत बनाता है और घर को या भवन को तैयार करने के लिए उपयोगी होता है। आपने रायपुर, बलौदा बाजार में सीमेंट कारखानों के विषय में सुना होगा। आइए जानते हैं कि इन सीमेंट की फैक्ट्रियों में सीमेंट का निर्माण किस तरह से किया जाता है, इनमें कौन-कौन से कच्चे पदार्थ का उपयोग करते हैं। तो यहाँ पर हम बता दें कि सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग या सीमेंट के निर्माण के लिए जो कच्चा पदार्थ होता है उसमें सबसे पहले लिया जाता है चूने का पत्थर यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट। और कैल्शियम कार्बोनेट जैसे कि मैंने बताया, इससे ही टूटकर हमें कैल्शियम ऑक्साइड प्राप्त होता है जो कि सीमेंट का इकसठ से पैंसठ प्रतिशत हिस्सा बनाता है। तो पहला कच्चा पदार्थ है चूने का पत्थर यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट। इसके अलावा जैसे कि हमने बताया कि इसमें एल्यूमिनियम या सिलिकॉन तथा मैग्नीशियम, आयरन आदि के ऑक्साइड भी उपस्थित होते हैं। तो इनकी प्राप्ति के लिए हम उपयोग करते हैं क्ले यानी कि मिट्टी, चिकनी मिट्टी का उपयोग करते हैं, जिसमें कि हमें एल्यूमिना, सिलिका या फिर आयरन के ऑक्साइड प्राप्त हो जाते हैं। इसके अलावा हम थोड़ी सी मात्रा में उपयोग करते हैं जिप्सम का। अब सीमेंट निर्माण के लिए जो हम संयंत्र लेते हैं वहां पर इन सभी पदार्थों को मिलाकर जो सीमेंट बनती है, पूरी प्रोसेस है, उसमें हम कहेंगे कि जो रासायनिक क्रिया होती है वह होती है पांच स्टेप में, फाइव स्टेप में होती है। तो सबसे पहले ये जो पदार्थ हैं उसमें हम तीन भाग लेते हैं चूना यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट, और एक भाग इसमें लिया जाता है चिकनी मिट्टी का। तो यहाँ पर अभी हम दो कच्चे पदार्थ ले रहे हैं, कैल्शियम कार्बोनेट जिसका तीन भाग होता है और चिकनी मिट्टी जिसका एक भाग होता है। इसे मिश्रित करके हम घूर्णी भट्टी में डालते हैं और इस घूर्णी भट्टी में इसका तापमान काफ़ी अधिक होता है। ये तापमान लगभग 1100 से लेकर 1800 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और इस तापमान पर सबसे पहले जो चूना है, कैल्शियम कार्बोनेट है, वह टूट जाता है और कैल्शियम ऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ पर हमें जो सीमेंट का मुख्य पदार्थ है कैल्शियम ऑक्साइड प्राप्त हो जाता है।
अब ये जो कैल्शियम ऑक्साइड है, चूंकि काफी सक्रिय पदार्थ होता है, इस तरह से अब यह क्ले में उपस्थित जो अन्य ऑक्साइड हैं, सिलिका, एल्यूमिना या आयरन के ऑक्साइड, उनसे स्टेप बाय स्टेप क्रिया करता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखें कि जो कैल्शियम ऑक्साइड है उसके दो अणु सिलिका SiO2 के साथ क्रिया करते हैं और यहाँ पर जो तापमान होता है वह लगभग 1100 से 1500 डिग्री सेंटीग्रेड उच्च तापमान होता है, इस पर इनकी क्रिया होती है और यहाँ पर डाई कैल्शियम सिलिकेट प्राप्त होता है, यानी कि इसमें जो कैल्शियम ऑक्साइड है उसके दो अणु होंगे और सिलिका SiO2 का एक अणु होता है। तो इस तरह से डाई कैल्शियम सिलिकेट हमें कंपाउंड प्राप्त होता है। इसके बाद पुनः अब कैल्शियम ऑक्साइड के अधिक मात्रा पुनः सिलिका से क्रिया करती है और यहाँ पर तापमान वही 1100 से 1500 डिग्री सेंटीग्रेड का होता है और जो अब कंपाउंड बनता है वह ट्राई कैल्शियम सिलिकेट प्राप्त होता है। इसके बाद कैल्शियम ऑक्साइड दूसरे ऑक्साइड यानी कि एल्यूमिना Al2O3 के साथ क्रिया करता है और यहाँ पर भी तीन कैल्शियम ऑक्साइड के अणु भाग लेते हैं और जो कंपाउंड बनता है वह ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट प्राप्त होता है। इसके बाद कैल्शियम ऑक्साइड की चूंकि यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में हम ले रहे हैं और इसीलिए कैल्शियम ऑक्साइड के चार अणु एल्यूमिना के साथ क्रिया करते हैं, साथ ही साथ जो आयरन के ऑक्साइड क्ले में उपस्थित होते हैं उनकी भी यहाँ पर क्रिया होती है और एक कम, सम्मिलित कंपाउंड प्राप्त होता है, वह होता है टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेराइट। ये कंपाउंड यहाँ पर प्राप्त होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि हमें भिन्न भिन्न प्रकार के कैल्शियम के सिलिकेट और कैल्शियम के एल्यूमिनेट यहाँ पर प्राप्त होते हैं। ये जो कंपाउंड हमें प्राप्त होते हैं वो हमें छोटे-छोटे कंकड़ों के रूप में प्राप्त होते हैं और चूंकि ये जो कंकड़ होते हैं जिसे हम क्लिंकर कहते हैं, ये क्लिंकर चूंकि 1100 से 1500 डिग्री सेंटीग्रेड के उच्च तापमान बनते हैं, इसलिए जब ये घूर्णी भट्टी से बाहर निकलते हैं तो काफ़ी गर्म होते हैं, इन्हें ठंडा किया जाता है और इसके बाद ठंडा करने के बाद इसमें कुछ मात्रा में जिप्सम मिलाई जाती है, 2 से 3% मात्रा जिप्सम की मिलाई जाती है और इस तरह से अब ये जो मिश्रण तैयार होता है उसे बारीक पीस लिया जाता है। अब जो बॉल मिल होती हैं वहाँ पर इसे बारीक पीस कर चूर्ण बना लिया जाता है और यह चूर्ण ही सीमेंट होता है।
और यदि हम इसकी क्रियाविधि देखें तो आप जानते हैं कि जब सीमेंट को जैसे ही जब इसका उपयोग करना होता है भवन निर्माण के समय, तो आपने देखा होगा कि सीमेंट में हम निश्चित अनुपात में रेत मिलाते हैं और साथ ही साथ उसमें पानी मिलाया जाता है। और जब इनको मिश्रित करते हैं और इनका उपयोग करते हैं तो यह एक कठोर पदार्थ में परिवर्तित हो जाता है, जो कि भवन की मजबूती के लिए आवश्यक है। यहाँ पर हम बता दें कि ये जो क्लिंकर है उसके साथ कुछ मात्रा में जिप्सम भी मिलाया जाता है। जिप्सम मिलाने के पीछे कारण यह है कि ये जो सीमेंट के जमने की क्रिया है वह उसे धीमी कर देता है, जिससे जो भी हम भवन निर्माण के समय ये जो प्रोसेस होती है वो कंप्लीट हो जाए, जो भी हम क्रिया कर रहे हैं वो कंप्लीट हो जाए और जो जमने की क्रिया है वह कुछ धीमी गति से हो पाती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो सीमेंट है वह हमारे लिए उपयोगी है और इसका निर्माण औद्योगिक तौर पर किया जाता है। हमारे रायपुर के आसपास भी यहाँ पर हम देखेंगे कि रायपुर है, बलौदा बाजार है, जहाँ पर बड़ी-बड़ी सीमेंट की कारखाने हैं जहाँ पर सीमेंट का उत्पादन किया जाता है। इसके अलावा हम देखें क्योंकि बढ़ती जनसंख्या के साथ-साथ भवन की आवश्यकता भी बढ़ रही है और इसलिए भवन निर्माण के पदार्थों की आवश्यकता भी बढ़ती जा रही है। और चूंकि इसके लिए कच्चा पदार्थ होता है कैल्शियम कार्बोनेट, और कैल्शियम कार्बोनेट, सिलिका, इनकी मात्रा कम या हमारे पास धीरे-धीरे उनकी मात्रा या महंगी हो जाने की वजह से हम इसके लिए दूसरे पदार्थों का भी विकल्प के तौर पर दूसरे पदार्थों का भी उपयोग करते हैं। कई जगह पर आपने देखा होगा कि जो धान की भूसी या धान का जो कोढ़ा होता है उसका जो उसको जलाकर जो राख बनती है उसका उपयोग भी सीमेंट निर्माण के लिए किया जाता है, क्योंकि इसमें सिलिका की मात्रा काफ़ी होती है। तो इस तरह से हम देखें कि सिलिका के सब्स्टिट्यूट के रूप में, विकल्प के रूप में हम धान की भूसी के की राख का उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा जो फैक्ट्रियों से निकलने वाला जो अपशिष्ट राख होता है या जिसे हम फ्लाई ऐश कहते हैं, आजकल उसका उपयोग भी सीमेंट के तौर पर या सीमेंट उस ईंटें बनाने के तौर के लिए किया जाने लगा है। तो इस तरह से हम देखें कि बढ़ती मांग को देखते हुए हम इनके कुछ वैकल्पिक पदार्थों का भी उपयोग कर सकते हैं।